नमस्कार दोस्तों, IAS PCS Pathshala में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम BPSC PT से रिलेटेड टेस्ट सीरीज़ के बारे में बात करेंगे कि क्या टेस्ट सीरीज़ लगाना इंपॉर्टेंट है कि नहीं है एग्जाम से पहले, और अगर आप टेस्ट सीरीज़ लगा रहे हैं तो कैसे प्लान करें, क्या आपका प्लान होना चाहिए टेस्ट सीरीज़ लगाते वक्त, और टेस्ट सीरीज़ से कैसे सीखें, तो आप कैसे टेस्ट सीरीज़ को एक्चुअली यूज़ कर सकते हैं अपना मार्क्स बूस्ट करने के लिए और अपना सिलेक्शन प्रोबेबिलिटी है उसको बढ़ाने के लिए। तो टेस्ट सीरीज़ को आपको कैसे यूज़ करना है, टेस्ट सीरीज़ कौन सा लगाना है जिन पे आप रिलाई कर सकते हैं, जो थोड़े से रिलायबल है, इन सब के बारे में बात करेंगे। इन सबके साथ मैं उस टेस्ट सीरीज़ की बात करूंगा कि जो सबसे बेस्ट है, क्योंकि उससे एग्जाम में क्वेश्चन फंसेगा। ये मैं आज बोल देता हूँ कि उससे एग्जाम में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन फंसेगा, और मैं आपको दिखाऊंगा भी कि पिछले वर्षों में उस टेस्ट सीरीज से भी क्वेश्चन फंसे हैं, वहां से क्वेश्चन आए हैं। तो ये सब चीजें मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा, ये सब चीजें मैं आपको एग्जाम्पल के साथ दिखाऊंगा। तो बने रहिए इस वीडियो में, इस वीडियो को पूरा देखिए, और अगर ये वीडियो आपको किसी भी तरह से हेल्प करता है तो इस वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। हर वीडियो की तरह हमारा इस वीडियो में यही फॉर्मेट रहेगा कि हम कुछ बेसिक क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, जैसे कि टेस्ट सीरीज का क्या इंपॉर्टेंस होना चाहिए BPSC PT में, कौन सा टेस्ट सीरीज चूज करें, कौन कौन सा टेस्ट सीरीज मार्केट में अवेलेबल है और आप कौन सा चूज करें। तीसरा है कि टेस्ट सीरीज कैसे और कब लगाएं। चौथा है कि टेस्ट सीरीज कितना लगाएं, दो, चार, दस, पंद्रह, बीस, कितना टेस्ट सीरीज ऑप्टिमम लेवल रहेगा और कितना टेस्ट सीरीज अमूमन बच्चे लगाते हैं, हम उसकी बात करेंगे। पांचवा पॉइंट है कि सेक्शनल टेस्ट सीरीज लगाएं या फुल लेंथ टेस्ट सीरीज लगाएं, कि सर हम history, current, economics, Bihar special की सेक्शनल लगाएं या फिर हम फुल लेंथ लगाएं। और इन सब के बाद हमारा छठवां पॉइंट ये है कि बेस्ट टेस्ट सीरीज कौन सी है, सबसे अच्छी टेस्ट सीरीज कौन सी है जिससे रियल एग्जाम में क्वेश्चन फंसेंगे और पिछले वर्षों में उससे क्वेश्चन फंसे भी हैं, उसको मैं बताऊंगा। और साथ ही कैसे रिवाइज करें, टेस्ट सीरीज कैसे रिवाइज करें, इसकी भी बात हम इस वीडियो में करेंगे। तो दोस्तों चलिए हम अपने पहले क्वेश्चन की तरफ आते हैं कि importance of test series in PT. तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बात बता दूं कि टेस्ट सीरीज हम लोग लगाते इसलिए हैं क्योंकि अगर आप सिर्फ और सिर्फ पढ़ते जाएंगे, टेस्ट सीरीज नहीं लगाएंगे, तो आप अपने आप को टेस्ट नहीं कर पाएंगे। कई बार ऐसा होता है ना कि आप पूरा का पूरा किताब पढ़ लेते हैं, पर अगर उससे कोई आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है तो वो क्वेश्चन आप नहीं बता पाते। तो टेस्ट सीरीज जो है आपके प्रिपरेशन को एक दिशा प्रोवाइड करता है, उससे आपको ये पता चलता है कि भाई मेरा वीक एरिया कौन सा है, मेरा स्ट्रॉन्ग एरिया कौन सा है, किस एरिया में मुझे कितना फोकस करना है। ये सारे सवालों के जवाब जो है आपको टेस्ट सीरीज से मिलते हैं, क्योंकि टेस्ट सीरीज आप लगाते हो तो आप अपना पोटेंशियल जज कर पाते हो, मैं कितना पानी में हूँ, मुझे कितना आता है और कितना मुझे सीखना है। तो अगर आप टेस्ट सीरीज नहीं लगाते हो तो क्या होता है कि मन में आपके एक फॉल्स मोटिवेशन रहता है कि हाँ भाई मुझे आता है, एग्जाम में आएगा तो मैं कर दूंगा। लेकिन ऐसा होता नहीं है। जब तक आप टेस्ट सीरीज नहीं लगाओगे, जब तक अपने आप को जज नहीं करोगे, जब तक आप ये नहीं देखोगे कि आपने जो पढ़ा है उसको आप रियल टाइम में इंप्लीमेंट कर पा रहे हो कि नहीं कर रहे हो, तो उसका कोई फायदा नहीं है। इवन आप देखेंगे सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली, इतने बड़े बड़े बैट्समैन जो हैं वो भी फाइनल मैच होने से पहले नेट प्रैक्टिस करते हैं। तो वो प्रैक्टिस आपको करना है, वो प्रैक्टिस ही आपका टेस्ट सीरीज है जो आपको हेल्प करेगा आपके रियल एग्जाम में। तो इसीलिए टेस्ट सीरीज का इतना इंपॉर्टेंस बढ़ जाता है पीटी के एग्जाम में, क्योंकि इससे आप जज कर पाते हो कि आपको क्वेश्चन को लगाने में कितना टाइम लग रहा है, आप कितने क्वेश्चन को सेफ लिमिट से सॉल्व कर पा रहे हो, कितने क्वेश्चन में आप रिस्क ले पा रहे हो, कितने क्वेश्चन में आपका तुक्का सही हो रहा है, कितने क्वेश्चन में तुक्का सही नहीं हो रहा है। तो ये सब चीज़ें जो है आपको टेस्ट सीरीज से पता चलती है, इसलिए टेस्ट सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके बाद हमारा दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि कौन सी टेस्ट सीरीज चूज करें। जैसे इंग्लिश मीडियम आप देखेंगे तो एक आस्था का है, एक परफेक्शन आईएएस है, एक आप देख सकते हैं किरण पब्लिकेशन का है। तो ये कुछ प्रोमिनेंट टेस्ट सीरीज़ हैं जो कि इंग्लिश में अच्छे हैं। आस्था और परफेक्शन का जो है बाइलिंगुअल है, इनकी हिंदी में भी आते हैं, पर अगर से आप इंग्लिश मीडियम में जाएँ तो ये आपको तीन अच्छे मिलेंगे जो इंग्लिश मीडियम में अच्छे चलते हैं। और अगर हिंदी मीडियम की बात करें तो दृष्टि है, एडुटेरिया हो गया एक, और तीसरा आपका प्रभात पब्लिकेशन का आता है। मैं आपको कवर पेज दिखा दूंगा तीनों का, जैसे आप यहाँ देख सकते हैं कवर पेज, ये आपका परफेक्शन का हो गया, ये आपका एडुटेरिया का हो गया, ये आस्था आईएएस का हो गया, ये आपका किरण पब्लिकेशन का हो गया, ये दृष्टि आईएएस का हो गया और ये आपका प्रभात पब्लिकेशन का हो गया। तो ये टेस्ट सीरीज़ आपके कुछ इंग्लिश के हो गए और ये टेस्ट सीरीज़ कुछ हिंदी के हो गए। अगर आप मुझसे पूछे कि इन सारे टेस्ट सीरीज़ में सबसे बेस्ट कौन सा है, देखिए मेरा जो ऑप्शन था वो इंग्लिश मीडियम था, तो मैंने चूज़ किया था आस्था और परफेक्शन का। मैं कुछ टेस्ट सीरीज़ आस्था का लगाता था और कुछ टेस्ट सीरीज़ परफेक्शन। और अगर आपका हिंदी मीडियम है तो आप भी इसमें से कोई भी दो टेस्ट सीरीज़ चूज़ करिए। देखिए मैं आपको दो टेस्ट सीरीज़ चूज़ करने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि क्या होता है ना, अगर आप एक टेस्ट सीरीज़ लगाते हो तो कुछ टेस्ट सीरीज़ के बाद आपको एक तरह से उसका पैटर्न समझ में आने लगता है। जैसे जब मैं आस्था का लगाता था तो दो तीन टेस्ट लगाने के बाद मुझे उनके टेस्ट सीरीज का पैटर्न समझ में आने लगा था, उनके टेस्ट सीरीज की जो हार्डनेस लेवल थी मुझे समझ में आने लगी थी। इसीलिए मैंने आस्था के बाद कुछ टेस्ट सीरीज छोड़ के परफेक्शन का लगाना शुरू किया। थोड़ा क्वेश्चन के लेवल का चेंज हुआ, थोड़ा क्वेश्चन को बनाने के तरीके का चेंज हुआ। तो इसलिए आप क्या करिए, दो टेस्ट सीरीज को मिक्स करके लगाइए। एक टेस्ट सीरीज पूरा मत लगाइए कि आप एक टेस्ट सीरीज नंबर वन से लेकर नंबर ट्वेंटी फाइव तक लगाने लगे, ऐसा मत करिए। आप क्या करिए, अगर टेस्ट सीरीज चूज कर रहे हैं तो एटलीस्ट दो टेस्ट सीरीज को मिला के चूज करिए। इससे क्या होगा कि यूज टू नहीं होंगे किसी टेस्ट सीरीज से आप। जैसे एडुटेरिया है, एडुटेरिया जनरली क्या करते हैं, फैक्चुअल और वन लाइनर पर ज़्यादा फोकस रहता है, पर दृष्टि का क्या रहता है, इनके थोड़े टेस्ट सीरीज जो होते हैं वो एक्सप्लेनेशन बेस्ड रहते हैं, थोड़े ये थियोरेटिकल है, थोड़ा थियरी इनकी में ज़्यादा रहता है। तो दोनों के मिक्स मैच करके लगाएंगे तो आपकी प्रिपरेशन एक अच्छी होगी और प्लस अलग अलग क्वेश्चन आपको सॉल्व करने का पूरा का पूरा मौका मिलेगा। तो मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आप इंग्लिश लगा रहे हो तो आप आस्था परफेक्शन चूज़ कर सकते हो, और अगर हिंदी की तरफ जा रहे हो तो दृष्टि और एडिटोरिया भी चूज़ कर सकते हो। तो आशा करता हूँ कि आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा कि कौन सा टेस्ट सीरीज अच्छा है मार्केट में और कौन सा टेस्ट सीरीज आप चूज़ करिए। इसके बाद हमारा क्वेश्चन है कि टेस्ट सीरीज़ कैसे और कब लगाएं। तो देखिए, टेस्ट सीरीज़ लगाने की सोच रहे हो ना, तो टेस्ट सीरीज़ अभी आप फेब में मत लगाइए। अगर आपकी पूरी तैयारी नहीं है और अगर आप बीच में हो, सिलेबस के बीच में हो, तो आप टेस्ट सीरीज़ अभी फेब में मत लगाइए। आप पूरे फेब अपना जो बेसिक सब्जेक्ट्स है उनको पढ़िए, उस पर थोड़ा होल्ड लाइए और आप मार्च से लगाना शुरू करिए। अभी आप टेस्ट सीरीज़ लगाएंगे तो क्या होगा कि आपके कोर्स कंप्लीट नहीं है तो आपके मार्क्स कम आएंगे, तो आप डीमोटिवेट होंगे, और अगर डीमोटिवेट होंगे तो फिर से सर्कल चलने लगेगा कि आप डीमोटिवेट हुए, पढ़ाई नहीं किए, फिर मार्क्स कम आया, पढ़ाई नहीं किए, फिर मार्क्स कम आया। तो इस सर्कल से बाहर निकलने के लिए आप क्या करिए कि मार्च से लगाइए, जब आप बेसिक चीज़ें, थोड़ी सरफेस लेवल की चीज़ें पढ़ चुके हों। तो हमने यहाँ बात कर ली कि टेस्ट सीरीज़ कब लगाएं। अब टेस्ट सीरीज़ कैसे लगाएं, तो देखिए आप दो तरीके से टेस्ट सीरीज़ लगा सकते हैं। पहला ये है कि आप सोचिए कि मैं अपनी बेसिक किताबें पूरी कर देता हूँ, चाहे बिहार स्पेशल हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, हिस्ट्री हो गया, POLITY हो गया, इनको एक बार मैं पढ़ लेता हूँ, उसके बाद टेस्ट सीरीज़ लगाता हूँ। दूसरा तरीका ये हो गया कि आप हिस्ट्री पढ़ लीजिए और उसके बाद आप हिस्ट्री की टेस्ट सीरीज़ लगाना शुरू कर दीजिए सेक्शनल, साथ ही साथ कोई और सब्जेक्ट आप पढ़ते रहिए। तो इन दोनों तरीकों में क्या डिफरेंस है, इसको हम बात करेंगे sectional versus full length test series के बारे में कि आप सेक्शनल लगाइए कि फुल लेंथ लगाइए। इसके बाद हमारा पॉइंट फोर्थ नंबर है कि कितने टेस्ट लगाएं।
कितना टेस्ट आप लगाएं कि भाई कॉन्फिडेंस हो जाए कि चीज़ें मेरी कंप्लीट हैं, चीज़ें मेरी लाइन पे हैं। तो इस पॉइंट पे आने के लिए आपको कितना टेस्ट लगाना पड़ेगा। देखिए ये चीज़ ना बहुत सब्जेक्टिव है, ये पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। कोई लोग ऐसे होते हैं कि 40-50 टेस्ट लगा देते हैं फिर भी उनको कॉन्फिडेंस नहीं आता, और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि 10-15 टेस्ट लगा लेते हैं फिर भी वो एकदम कॉन्फिडेंट में रहते हैं। तो ये चीज़ हर पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। लेकिन फिर भी अगर आप मेरी पूछें कि एक ऑप्टिमम लेवल क्या होना चाहिए जितनी आप टेस्ट सीरीज लगाएं, तो मैं बोलता हूँ कि 12 टेस्ट, ये आपको जज करने के लिए, क्योंकि आपके पास 2 महीने बाकी हैं, तो कम से कम आप 12 टेस्ट लगाइए। इससे ये होगा कि आप अपने आप को अच्छे से जज कर पाएंगे। सिर्फ एक दो टेस्ट लगाने से ये होता है ना कि आप अपने आप को अच्छे से जज नहीं कर पाते, और जब बहुत टेस्ट लगा लेते हैं तब भी ये होता है कि आप अपने आप को जज नहीं कर पाते। तो एक बीच का नंबर लीजिए, 10 से 12 टेस्ट लगाइए, उतने टेस्ट में आप अपने आप को जज कर पाएंगे, उतने टेस्ट में आपको पता चल जाएगा कि आपका वीक एरिया कौन सा है और आपका स्ट्रॉन्ग एरिया कौन सा है, और उसके बाद उस एरिया को आप पॉलिश करिए, उस एरिया पे आप फोकस करिए। इसके बाद हम बात करते हैं कि आप सेक्शनल टेस्ट लगाइए या फुल लेंथ लगाइए। तो देखिए यहाँ पे दो टाइप के सिचुएशन आती है। अगर आप ये सोच रहे हो ना कि हिस्ट्री पढ़ के फिर हिस्ट्री का टेस्ट लगाते हैं तो आप सेक्शनल की तरफ जाइए, और अगर आप एक बार सब्जेक्ट पूरा पढ़ लिए हो तो आप फुल लेंथ की तरफ जाइए। आप 2 घंटा टाइम दे के लगाइए, जितना आपको एग्जाम में टाइम मिलता है उतना टाइमर आप घड़ी में लगा के उतने देर में आप टेस्ट लगाइए। लेकिन मुझे लगता है कि आपको दोनों टेस्ट में थोड़ा बैलेंस रखना चाहिए। आप ना हिस्ट्री पढ़िए और हिस्ट्री का एक टेस्ट लगाइए, आप इकोनॉमी पढ़िए, इकोनॉमी का एक सेक्शनल टेस्ट लगाइए, आप POLITY पढ़िए, POLITY का एक सेक्शनल लगाइए। आपके पास 4 से 5 कोर एरिया है, 4 से 5 आप सेक्शनल लगाइए, उसके बाद बचे हुए 6 से 7 आप फुल लेंथ लगाइए। तो ये दोनों मिक्स करके लगाएंगे तो इससे क्या होगा कि आपका एक एक सब्जेक्ट तैयार होता रहेगा, और उसके बाद आपको फुल लेंथ जब लगाएंगे तो आपको एग्जाम लाइक कंडीशन में एग्जाम देने का फील भी आएगा। इसके बाद हमारा लास्ट पॉइंट है कि BEST TEST SERIES कौन सा है जिससे एग्जाम में क्वेश्चन फंसते हैं और जिससे क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं और उसको कैसे यूज़ करें। तो देखिए सबसे BEST TEST SERIES जो आप यूज़ कर सकते हैं वो है आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। ये आपके लिए सबसे BEST TEST SERIES होगा जिसको आपको यूज़ करना ही है, चाहे आप परफेक्शन का, aastha का, eduteria करें ना करें कोई मतलब नहीं है, पर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को मिस नहीं कर सकते हैं। बाय हुक और बाय क्रुक आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को करना ही है, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। इसका मैं आपको प्रूफ दिखाऊंगा, मैं आपको दिखाऊंगा कि 66 BPSC में उससे पहले बहुत से क्वेश्चन हैं जो line to line previous year question से लाइन टू लाइन घटना चक्र से उठाए गए हैं। तो अगर से आप मुझसे पूछें कि सबसे BEST TEST SERIES कौन सा है, तो इस वीडियो से आप मोरल ऑफ द स्टोरी ये ले सकते हैं कि सबसे BEST TEST SERIES है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन घटना चक्र। इसलिए मैं बोलता हूँ आपको घटना चक्र लगाने के लिए, क्योंकि घटना चक्र में अलग अलग स्टेट पीसीएस के क्वेश्चन होते हैं। अगर आप BPSC का सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाएंगे तो आपको BPSC के सिर्फ मिलेंगे, लेकिन अगर आप घटना चक्र लगाते हो ना तो आपको बाकी स्टेट पीसीएस में क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं इसका प्रैक्टिस करने का मौका मिलता है, और BPSC में बाकी स्टेट पीसीएस से भी क्वेश्चन उठा के आए हैं, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इससे पहले मैं आगे बढ़ूँ, मैं आपको 2-3 पॉइंट बोलना चाहता हूँ। पहला पॉइंट ये है कि आप कम से कम 5 साल के BPSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाइए, साठ से बासठ से लेके छाछठ तक। और ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप किसी पब्लिकेशन से मत लगाइए। इनके क्या करिए कि आप मेरे telegram channel पे जाइए, मैंने क्वेश्चन पेपर डाला है, साथ ही मैंने ऑफिशियल आंसर की डाली है। इन पाँच सालों की आप क्वेश्चन के साथ आंसर रट जाइए, क्योंकि इनसे क्वेश्चन डायरेक्ट आपके पेपर में आएंगे और वही आपको आंसर टिक करना होगा जो BPSC ने सही माना है। जैसे एक क्वेश्चन आया था कि सूरज की रोशनी को अर्थ पहुंचने में कितना टाइम लगता है, तो उसमें कुछ आठ मिनट था, तो मैंने आठ मिनट लगा दिया था, पर एग्जैक्ट टाइम आठ minute eight point two zero second है। तो BPSC ने उसका पहले ए माना, फिर बाद में ई कर दिया। तो आपका एग्जाम में अगर से फिर से ये क्वेश्चन आएगा तो आपको ई लगाना है, इसीलिए आपको BPSC का जो ऑफिशियल आंसर की है उसको रट के जाना है। इसके बाद आपको क्या करना है वो मैं आपको आगे बताता हूँ। इसके बाद आपको घटना चक्र को as a test series use करना है। आपने हिस्ट्री पढ़ लिया तो हिस्ट्री की घटना चक्र उठाइए और उससे क्वेश्चन लगाइए। बहुत ही अच्छे से घटना चक्र में हर टॉपिक को सीक्वेंस से सजाया हुआ है। आपको मुगल्स का क्वेश्चन मिल जाएगा, आपको दिल्ली सल्तनत का क्वेश्चन मिल जाएगा, आपको इंडिपेंडेंस का क्वेश्चन मिल जाएगा, आपको गांधी अराइवल का मिल जाएगा। तो बहुत ही सुंदर तरीके से घटना चक्र में टॉपिक वाइज क्वेश्चन को सजाया गया है। आप एक टॉपिक पढ़िए और उसके घटना चक्र से क्वेश्चन लगाइए। और उसके नोट्स कैसे बनाने हैं, जैसे मैंने साइंस की अपनी घटना चक्र की वन लाइनर बनाई है, आप उसी तरह करके उसके नोट्स बनाइए। एक रफ पेज लीजिए, ए फोर शीट लीजिए, जो पॉइंट आपको नया लगता है और जो पॉइंट आपको नहीं आता और लगता है कि एग्जाम में पूछा जा सकता है, आप उसको स्क्रिबल कर लीजिए, आप उसको पॉइंट बना लीजिए। इस तरह करके आप घटना चक्र को बेस्ट तरीके से यूज कर सकते हैं। जो मैंने यहाँ पॉइंट की बात की है कि कैसे यूज करें, तो आपको इस तरीके से घटना चक्र को यूज करना है। तो अगर से आप मेहनत कर रहे हो तो कोशिश करिए कि वो मेहनत आपके एग्जाम में फायदा करे। और ये एक्सरसाइज करेंगे तो आपको कितना फायदा होगा मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि कितने क्वेश्चन डायरेक्ट आए हैं पेपर में, लाइन टू लाइन पूछे गए हैं। यही रीजन है कि सिर्फ घटना चक्र लगा के मुझे इतने अच्छे नंबर आए हैं, क्योंकि मुझे पता था कि स्टेट पीसीएस में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन रिपीट होते हैं। ये देखिए हमारा BPSC का क्वेश्चन है कि हड़प्पा की कौन सी सिटी में फरो ऑफ प्लॉट फील्ड मिला था। तो सेम क्वेश्चन आप यहाँ देख सकते हैं जो यूपी पीसीएस में 2005 में पूछा गया था कि प्लॉट फील्ड वाज डिस्कवर्ड एट, तो कालीबंगन होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं यूपी पीसीएस MAINS में पूछा गया है ये सेम क्वेश्चन। यहाँ आप देख सकते हैं आईएएस में पूछा गया है ये सेम क्वेश्चन। तीन चार बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो अगर आप ये घटना चक्र पढ़ते हैं तो आपको ये क्वेश्चन नहीं दिखता, बहुत आराम से दिखता और बहुत आराम से उसको टिक कर लेते। इसके बाद ये क्वेश्चन है कि प्राचीन महाजनपद मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी, तो इसकी प्रथम राजगीर थी, इसलिए इसका आंसर ई होता। Which was the capital of Magadh, forty seven BPSC में प्रीवियस ईयर पूछा गया था। इसके बाद fifty third to fifty fifth BPSC में यही पूछा गया था, इनिशियल कैपिटल ऑफ मगध। इसके बाद छत्तीसगढ़ पीसीएस में भी सेम क्वेश्चन पूछा गया था। ये क्वेश्चन आप ये देखिए कि कौन सा दिल्ली का सुल्तान था जो ब्लड और आयरन पॉलिसी अपनाया था। तो सेम क्वेश्चन देख सकते हैं, यूपी पीसीएस में पूछा गया था कि दिल्ली का सुल्तान कौन सा था जिसने ब्लड एंड आयरन पॉलिसी अपनाई थी। एक क्वेश्चन ये था कि मिडिवल टाइम पे कौन सी एम्पायर जो है वो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के लिए फेमस थी, तो इसका आंसर था चोला। राजस्थान पीसीएस में पूछा गया था Chola era was famous for, तो इसका था विलेज असेंबलीज। यहाँ पूछा गया था which southern Indian state had excellent village administration. यहाँ पूछा गया था कि चोला एडमिनिस्ट्रेशन का जो स्पेशल फीचर क्या था। देख रहे हैं, कई बार पूछा गया है क्वेश्चन। ये क्वेश्चन पूछा गया था कि स्वराज पार्टी जो है किसने बनाई थी, तो इसका था सी आर दास और मोतीलाल नेहरू।
ये देखिए यूपी के कितने एग्जाम में पूछा गया है, यूपी में, एमपी में, उत्तराखंड में, देख रहे हैं Swaraj party was formed by. ये देखिए BPSC में सेम क्वेश्चन पूछा गया था कि स्वराज दल वाज फाउंडेड बाय। छठवीं का मैं आपको दिखा रहा हूँ कि अगर आप बात करें कि 24 अगस्त हिस्ट्री के क्वेश्चन आए तो कम से कम आपको उसमें 16 से 17 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो प्रीवियस ईयर के आए थे। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है सबसे इंपॉर्टेंट टेस्ट सीरीज हुआ लगाने के लिए, उसको मिस नहीं करना है किसी भी हालत में। इसके बाद और दिखाता हूँ मैं, the famous battle of Wandiwash in 1760 was fought by British government against whom, तो इसका था फ्रेंच। तो ये देखिए यूपी पीसीएस में पूछा गया in the battle of Wandiwash तो ब्रिटिश डिफीटेड फ्रेंच, ठीक है। Which one of the following pair is correctly matched, तो इसमें भी आप देख सकते हैं बैटल ऑफ वांडीवाश है। ये क्वेश्चन तो कई बार पूछा गया है, 1857 रिवॉल्ट में कौन-कौन लोग थे, तो सारे लोग थे। इसका ये क्वेश्चन है कि जो सेपरेट इलेक्ट्रोड था वो कहाँ से लाया गया था, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 से लाया गया था। यहाँ पे देख सकते हैं simply the major dispute regarding the bill was separate electorate. यहाँ पे क्वेश्चन देख सकते हैं जो यूपीपीएससी से पूछा गया था कि seats of discard were in which event during national movement and which eventually divided the country. ये था reservation of seat and separate electorate. तो सेम क्वेश्चन जो है वो रिपीट होकर आया हुआ है। इसके बाद देखिए कि यहाँ क्वेश्चन है कि आईएनए ट्रायल में कौन एडवोकेट किया था, तो भूलाभाई देसाई। कई बार पूछा है, ये देखिए यूपीपीएससी से पूछा है who among the following was advocate of the famous INA trial, तो भूलाभाई देसाई। तो देख रहे हैं डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है, वर्ड टू वर्ड क्वेश्चन पूछा गया है। ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है कि इलेक्शन कमीशन कौन से आर्टिकल से डील करता है, तो आर्टिकल 324। सिंपल क्वेश्चन है और रिपीटेड क्वेश्चन है। इससे ये होता है ना, इससे आपको पता चल जाता है कि कौन-कौन से आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, कौन-कौन से आर्टिकल आपको पढ़ने हैं जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। आप 400 आर्टिकल नहीं रट पाओगे, लेकिन आपको अगर से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखोगे तो आपको पता रहेगा कि BPSC का किस पे फोकस रहता है, किस आर्टिकल को रिपीट करके पूछता है, और वो आर्टिकल आप याद कर पाओगे। ये क्वेश्चन BPSC में पूछा गया था कि लार्जेस्ट आइलैंड कौन सा है इन एरिया, तो ये क्वेश्चन देखिए largest island of the world, ये क्वेश्चन रिपीटेड है। इसी तरह ये क्वेश्चन देखिए वर्ड टू वर्ड रिपीटेड है कि largest island of Japan in terms of geographical area. Same यहाँ देख सकते हैं कि which of the following is the largest island of Japan. इसीलिए आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाने हैं, वो सबसे BEST TEST SERIES है जो आप यूज़ कर सकते हैं एग्जाम के लिए। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको पता चल गया होगा इस वीडियो में कि कौन सा टेस्ट सीरीज आपको लगाना चाहिए, कौन सा टेस्ट सीरीज बहुत जरूरी है। तब तक के लिए मेहनत करते रहिए। Thank you and God bless you all.